नमस्कार, मैं हूं आपके साथ दीप सिंह और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं निकाय चुनाव को लेकर। नगर निकाय चुनाव जनवरी 2024 में कराने की तैयारी जो है हरियाणा प्रदेश में चल रही है। सरकार ने प्रदेश के सात जिलों में वार्डबंदी का शेड्यूल बनाया है। इसे लेकर बीते शनिवार को निगम और प्रशासनिक अधिकारियों की एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी हुई, जिसमें तय किया गया कि इस बार Panipat, करनाल, रोहतक, यमुनानगर, हिसार, जांगल मंडी, जाखल मंडी और पुंडरी में वार्डबंदी होगी। वार्डबंदी की तैयारियों की ये प्रक्रिया 20 नवंबर से शुरू हो जाएगी और 16 जनवरी को इसका फाइनल नोटिफिकेशन जारी होगा। वार्डबंदी का आधार परिवार पहचान पत्र पर रहेगा और इसी आधार पर वार्डों की संख्या और सीटों के रिजर्वेशन का भी निर्धारण होगा। माना जा रहा है कि इस बार शहरों के 26 के बजाय 29 से 32 तक वार्ड बनाए जा सकते हैं। 4 जनवरी 2024 को नगर निगम का पंचवर्षीय कार्यकाल समाप्त होने जा रहा है। वहीं आगामी चुनाव को लेकर सरकार ने पहले से ही तैयारियां शुरू कर दी हैं। इससे देरी से होने वाली निकाय चुनाव की अटकलें भी समाप्त हो गई हैं। अधिकारियों का मानना है कि वार्डबंदी में सभी वार्डों में जनसंख्या और क्षेत्रफल को बराबर सीमा में रखा जाएगा। तो नई वार्डबंदी के शेड्यूल में 20 नवंबर को शहर के वार्डों की जनसंख्या की मैपिंग की जाएगी। 25 नवंबर को सीटों का निर्धारण होगा। 5 दिसंबर को उपायुक्त एवं निगम उपायुक्त की ओर से गठित एडहॉक कमेटी की बैठक होगी और 8 दिसंबर को नगर निकायों की ओर से वार्ड वार बाउंड्री का हिंदी और अंग्रेजी में नोटिफिकेशन होगा। 12 दिसंबर को प्राथमिक यानी ड्राफ्ट वार्डबंदी प्रकाशित होगी। 22 दिसंबर तक वार्डबंदी पर आपत्तियां और सुझाव दर्ज करवाए जाएंगे। 27 दिसंबर को वार्डबंदी की आपत्तियों और सुझाव को सुनवाई के लिए डीसी के पास भेजा जाएगा और इसके बाद 2 जनवरी को फाइनल वार्डबंदी जारी कर दी जाएगी। इसके आधार पर 12 जनवरी को वार्डों के रिजर्वेशन को लेकर एडहॉक कमेटी की बैठक होगी, जिसका अंतिम नोटिफिकेशन 16 जनवरी 2024 को जारी होगा।